कुछ टाइम पहले forever living products ने एक अपडेट किया था जहां पर माई फॉरएवर एप्लीकेशन जो था फॉरएवर का, उसके अंदर जो आईडीज वगैरह क्रिएट होती थी वो एप्लीकेशन में क्रिएट ना होकर बल्कि जो फॉरएवर की ऑफिशियल वेबसाइट थी फॉरएवर लिविंग डॉट कॉम उसके अंदर बनने लगी थी, जहां पर आप खुद का पे आउट, खुद की सीसी और अपनी टीम की सीसी सारा सबको देख सकते थे। लेकिन वहां पर एक प्रॉब्लम आ रही थी, मुझको आई और मेरी टीम में भी आई, हो सकता है आपको भी आई हो अगर, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो ये थी कि जब हम अपने किसी प्रोस्पेक्ट की आईडी क्रिएट करते थे, मतलब कि उसकी आईडी जनरेट करते थे, तो प्रोस्पेक्ट के पास में टोटल तीन OTP जाया करते थे। तीन OTP में कैसे, पहला OTP जाया करता था उसके फोन नंबर पे, दूसरा OTP जाता था उसकी मेल आईडी पर, और तीसरा OTP उसको तब जाता था जब आप उसकी आईडी को उसके फोन में लॉगिन करवाते थे माई फॉरएवर इंडिया एप्लीकेशन के अंदर। अब इससे यहां पर क्या प्रॉब्लम आने लगी कि जो हमारा प्रोस्पेक्ट था उसको ये फील आता था कहीं कोई स्कैम तो नहीं चल रहा। भाई सिंपल सी बात है, कोई भी पर्सन तीन तीन OTP बताएगा तो उसके माइंड में ये निगेटिविटी आने लगती है कि कोई एक्चुअल किसी तरीके का फ्रॉड तो नहीं चल रहा या कोई स्कैम तो नहीं किसी तरीके का। मेरे माइंड में खुद भी आता था जब मैं किसी पर्सन से OTP मांगता था कि यार ये पर्सन कहीं ये ना सोचने लगे कि ये कोई फ्रॉड होने लग रहा है। तो इस चीज़ को फॉरएवर कंपनी ने समझा, जाना कि हाँ एक्चुअल में लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। तो अभी हाल में ही फॉरएवर का नया अपडेट आया है जहां पर आपको पर्सन से दो दो तीन तीन OTP मांगना पड़ता था, वहां पर अब आप अपने प्रोस्पेक्ट की ज्वाइनिंग करवा सकते हो, वो भी बिना किसी OTP के। तो सिंपल आपको जाना है foreverliving.com की ऑफिशियल वेबसाइट पर और वहां पर उसकी डिटेल्स फिल करनी है, उसका नाम, उसकी एज, उसका फोन नंबर, उसकी मेल आईडी और नीचे उसका परमानेंट एड्रेस जो है आधार कार्ड का होता है आपको वो फिल करना होता है और अपनी स्पॉन्सर आईडी डालकर जस्ट आप सबमिट करना होता है और इतने से ही आपका जो भी प्रोस्पेक्ट है उसकी आईडी वहां पर जनरेट हो जाती है। मतलब कि अब आपको अपने प्रोस्पेक्ट से कोई भी OTP नहीं मांगना पड़ेगा, सिर्फ आपको एक ही OTP मांगना पड़ेगा और वो तब होगा जब आप अपने प्रोस्पेक्ट के फोन में उसकी आईडी लॉगिन करवाते हो। अब यहां पर एक बात आपको समझनी है कि अगर आप खुद से भी अपनी आईडी जनरेट करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर आप किसी पर्सन की आईडी जनरेट कर रहे हो तो वहां पर आपको एक बार तो उसे OTP मांगना ही पड़ेगा जब आप उसकी आईडी को लॉगिन करवाओगे माई फॉरएवर इंडिया एप्लीकेशन के अंदर, क्योंकि वहीं से उसका पासवर्ड बनेगा, वो पासवर्ड पर्सन अपने तरीके से क्रिएट कर सकता है। ठीक है, तो मतलब कि जहां पर आपको पहले प्रॉब्लम आ रही थी OTP लेने में, काफी सारे लोग निगेटिव भी हुए, मेरे काफी सारे लोगों ने निगेटिव होकर ब्लॉक भी किया, तो इस बात को कंपनी ने समझा और वहां पर नया अपडेट ये आया कि आपको अब विदाउट OTP किसी भी पर्सन की आईडी को जनरेट कर सकते हो। ठीक है, तो ये जो प्रॉब्लम आ रही थी ये प्रॉब्लम अब किसी भी पर्सन को नहीं आएगी। काफी सारे लोगों ने तो मुझे यहां तक मैसेज किए थे कि सर कहीं कंपनी भागने वाली तो नहीं है, तो मैं बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं है, जस्ट कंपनी ने अपना एक अपडेट किया है। अब आप किसी भी पर्सन की आईडी जनरेट कर सकते हो विदाउट OTP, विदाउट OTP और विदाउट OTP। ठीक है, आपको जस्ट एक ही OTP मांगना पड़ेगा पर्सन से, और वो जब आप उसकी आईडी को लॉगिन करवाओगे।
अब ये तो हमने जाना कि भाई हमारी यहाँ पर विदाउट OTP आईडी हम जनरेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी है, वो ये है कि जब आप किसी पर्सन की आईडी को जनरेट करोगे तब आप उसकी केवाईसी कंप्लीट नहीं कर सकते हो, ना ही आप उसकी बैंक डिटेल्स फिल कर सकते हो, जैसा कि आप पहले कर सकते थे, बट अब वैसा कुछ नहीं कर पाओगे। तो वो सारी चीज़ें कैसे होंगी, पहले आपको अपने प्रोस्पेक्ट की आईडी जनरेट करनी है और उसके बाद दोबारा से foreverliving.com में उसकी आईडी लॉगिन करके वहां से ही आपको केवाईसी करनी होगी और वहीं से आप उसकी बैंक डिटेल्स को भी फिल कर सकते हो। तो यही कुछ चीजें जो आपको ध्यान में रखनी है कि पहली आपको विदाउट OTP अब ज्वाइनिंग होगी, सेकंड आप जो केवाईसी पहले करते थे वो अब आपको दोबारा से आईडी लॉगिन करके करनी पड़ेगी और वहीं से आपको बैंक डिटेल्स फिल करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो कंपनी का ये अपडेट आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।